Singer and actor Diljit Dosanjh की आने वाली फिल्म चमकीला से नया गीत जल्दी होगा रिलीज। रिसेंटली Diljit Dosanjh की ओर से सोशल मीडिया के जरिए ये शेयर किया गया है कि उनकी आने वाली फिल्म चमकीला का नया गीत जल्दी ही रिलीज़ हो जाएगा। इस गीत का नाम है Tu Kya Jaane. वेल, इस गीत के पोस्टर को शेयर करते हुए Diljit Dosanjh ने एक क्लासिक सॉन्ग भी प्ले किया है और साथ ही इस गीत के पोस्टर को शेयर करके इसकी रिलीज़ डेट भी बताई है। दरअसल इस गीत का नाम है Tu Kya Jaane और इस गीत के पोस्टर में हम देख सकते हैं Diljit Dosanjh और parineeti chopra को अमर सिंह चमकीला और अमरजोत के कैरेक्टर्स में। वेल, इस गीत को आवाज़ दी है Yashika सिक्का ने और लिरिक्स हैं इरशाद कामिल के। वेल, Yashika सिक्का और इरशाद कामिल का ही गीत A.R.Rahman के म्यूजिक के साथ Diljit Dosanjh ने प्ले भी किया है इस गीत के पोस्टर को शेयर करते हुए बैकग्राउंड में। वेल, इस गीत का नाम Tu Kya Jaane है और इस गीत की वीडियो को फिल्माया गया है Diljit Dosanjh और parineeti chopra के ऊपर। वेल, इस गीत की वीडियो में हमें Diljit Dosanjh और parineeti chopra नजर आएंगे और इसके अलावा चमकीला फिल्म में भी हमें ये दोनों मेन लीड प्ले करते हुए नजर आने वाले हैं। वेल, बात करें इस गीत की रिलीज डेट की तो थर्ड अप्रैल यानी कि कल ये गीत रिलीज हो जाएगा। Let's see इस गीत को कितना प्यार मिलता है, क्योंकि गीत से काफ़ी ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस हैं, क्योंकि चमकीला एक म्यूजिकल फिल्म है तो इसके गानों से हम हाई एक्सपेक्टेशंस रख सकते हैं। और जैसे कि इस फिल्म के पहले गीत रिलीज़ हुए हैं उनको भी काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स मिला है। सो कल यानी कि थर्ड अप्रैल को सारेगामा म्यूज़िक के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर Tu Kya Jaane गीत रिलीज़ होने वाला है Diljit Dosanjh और parineeti chopra की आने वाली नेटफ्लिक्स फिल्म चमकीला से। चमकीला फिल्म के क्रेडिट्स की बात करें तो इस फिल्म में हमें Diljit Dosanjh और parineeti chopra नजर आने वाले हैं। Diljit Dosanjh यानी कि Diljit Dosanjh और parineeti chopra एक दूसरे के अपोजिट पहली बार नजर आने वाले हैं। इस फिल्म को डायरेक्ट किया है one and only Imtiaz Ali ने, जो कि अनडाउटेडली बॉलीवुड के बेस्ट डायरेक्टर्स में से एक हैं। वेल, इस फिल्म का म्यूजिक A.R.Rahman ने किया है। वेल, इस फिल्म का म्यूजिक A.R.Rahman ने किया है और अकॉर्डिंग टू रिपोर्ट्स इस मूवी अकॉर्डिंग टू रिपोर्ट्स इस फिल्म में 15 टू 17 गीत होने वाले हैं। Let's see अब इन गानों को कितना प्यार मिलता है, क्योंकि एक म्यूजिकल फिल्म है तो इतने गाने होने तो बनते हैं। अब Diljit Dosanjh और Parineeti की एक्टिंग का अंदाज़ा हमें ट्रेलर से ही लग गया है। सो आप कितने एक्साइटेड हो ट्वेल्थ अप्रैल के लिए जब ये मूवी नेटफ्लिक्स पर रिलीज़ होने वाली है? सो कमेंट करके बता सकते हैं। So that's a wrap for now. For more updates keep watching Punjabi Teshan India.